भारत के बिहार प्रांथ में मदूबनी जिले से 15 किलूमेटर दूर एक छोटा सा कस्बा है राजनगर आपको इस जगह पर एक अनोखा और भव्य महल दिखाई देगा जिसका नाम है नौलक्खा पैलेस 1934 के भुकम्प ने इस महल को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया किसी वक्त राजनगर अपने आप में एक पूरी दुनिया थी जिसका निर्मान दर्भंगा महराज के छोटे भाई राजा रामेशुर सिंग ने करवाया था पैलेस के मुख्य दुआर पर आपको चार विशाल हाथियों की आकरिती दिखाए देती है जो राजसी पहचान को दिखाता है इसकी छटों और दिवारों पर की गई कलाकारी आपको हैरान करती है पैलेस के आसपास फैले मंदिरों में आपको भारतिये और विदेशी कलाओं का बेजोड़ना मुना देखने को मिलता है महराजा रामेश्वर सिंग को तंत्र मंत्र में विशई सरूची थी इसलिए उन्होंने पूरे परिसर में 11 मंदिरों का निर्मान करवाया था इस परिसर के निर्मान के लिए फ्रांस से आर्केटेक्स बुलवाए गए थे पर दुर्भाग देखिए जिस महल को महराजा ने अपने लिए इतने अर्मानों से बनवाया था उस महल में रहने का सौभाग उन्हें नहीं प्राप्तों पाया अपने बड़े भाई की अचानक मृत्यू के कारण उन्हें दर्भंगा का राज्य समालना पड़ गया उसके बाद आई विनाशकारी भूकंप ने नौलक्खा पैलेस को एक खंडर में तबदील कर दिया सरकार और लोगों की बेरूखी के बावजूद ये महल आज भी अपनी जगर खड़ा है शांत स्थिर अपने अंदर एक यूग की कहानी समेटे हुए कर दो आई विनाशकारी